हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग देखेंगे हिस्ट्री का chapter3 हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन। इसका पूरा अध्याय हम लोग करेंगे, यानी इसका question answer साथ में ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी करेंगे, ठीक है। ये आपका एनसीईआरटी का बुक से हम आपको बता रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर देखिएगा, पहला यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखिएगा पहला क्वेश्चन क्या रहा है, हिंद चीन, हिंद चीन क्षेत्र में कौन देश आते हैं। देखिए हिंद चीन जो देश है वो कौन कौन आते हैं, तो कंबोडिया, वियतनाम और लाओस आते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी अच्छा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या करा है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है। अंकोर वाट का जो मंदिर है सभी को पता होगा कंबोडिया में स्थित है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या करा, हिंद चीन पहुंचने वाला प्रथम व्यापारी कौन था, ये भी सबको पता होगा, पुर्तगाली थे, ठीक है, पुर्तगाली। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिंद चीन में, हिंद चीन में बसने वाले कहे जाते थे, क्या कहे जाते थे, तो क्लोन कहे जाते थे। क्या कहे जाते, क्लोन कहे जाते थे। अगला प्रश्न देखिएगा, नरोत्तम सिहानुक कहाँ के शासक थे। नरोत्तम सिहानुक जो थे ना वो कहाँ के शासक थे, तो वो कंबोडिया के शासक थे, ठीक है। अगला प्रश्न को देखिएगा, अगला प्रश्न क्या करा देखिएगा, अगला प्रश्न है the Hind, the Hindi of the sorry the history of the Laos of Vietnam किसने लिखा, तो किसने लिखा था, तो फान बोई चाउ ने लिखे थे। अगला प्रश्न देखिएगा, मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है, तो हनोई समझौता के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न को देखिएगा, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, 8 नंबर क्वेश्चन कर रहा है, हिंद यानी कि किस प्रसिद्ध दार्शनिक एक अदालत लगाकर अमेरिका का वियतनाम जो है वियतनाम शुरू के लिए दोषी यानी कि करार दिए, किसका करार दिए, तो रस, यानी कि रसेल का। अगला प्रश्न देखिएगा, हिंद, हिंद चीनी क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिका राष्ट्रपति जो थे वो कौन थे, तो निक्सन थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति के थे, तो हुआ हुआ जो आंदोलन थे वो क्रांतिकारी धार्मिक प्रकृति के थे। चलिए यहाँ पर आप रिक्त स्थान को भरना किस तरह से भरना देखिएगा, रिक्त स्थानों का मतलब होता है कि जहाँ खाली स्थान वहाँ पर आपको क्या करना, भरना है। तो पहला देखिएगा क्या कर रहा है, 12वीं शताब्दी में राजा सूर्य का वर्मा द्वितीय जो थे वो अंकोर वाट का क्या किए थे, निर्माण करवाए थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जनेवा समझौता पूरे, पूरे वियतनाम को दो हिस्सों में क्या क्या बांट दिया था, जनेवा यहाँ पर भरना है। अगला देखिएगा, हो ची मिन्ह का दूसरा नाम क्या था, तो न्यूगन आई पो, आई पोप नाम था, ठीक है। अगला देखिएगा, दिन यानी कि दिन एन बिन, बिनेन फू के युद्ध में फ्रांस जो था बुरी तरह किया गया था, हार गया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अनामी दल का संस्थापक कौन था। अनामी दल का जो था वो जोगो जो यानी कि जोगोएन था, ठीक है, जोगोएन था। चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर अति लघु उत्तर प्रश्न आपको बताने वाला था, वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए देखिए अति लघु उत्तर प्रश्न लिख रहा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है एक तरफा अनुबंध व्यवस्था क्या थी। एक तरफा जो है वो अनुबंध व्यवस्था क्या थी, तो यहाँ पर लिखिएगा आपको क्या था।
तो एक तरफा जो अनुबंध था व्यवस्था जो है क्या है, तो एक तरफा अनुबंध व्यवस्था एक तरह का बंधुआ मजदूरी थी। लिखना क्या आपका एक तरह का यह क्या बंधुआ मजदूरी जहाँ मजदूरों का कोई अधिकार नहीं था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, बो यानी कि बो दाऊ कौन था, बताइएगा बो दाई जो था वो कौन था, तो कौन था, तो ये अन्नाम का शासक था। क्या था, अन्नाम का ये क्या था, शासक था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगला क्वेश्चन कर रहा है हिंद, हिंद चीन का अर्थ क्या होता है। हिंद चीन का अर्थ जो होता है वो क्या होता है, तो कंबोडिया, वियतनाम, लाओस हिंद चीन का सबसे प्रिय तालिक यानी कि तत्कालीन समय में लगभग यानी कि तीन लाख, तीन लाख दो दशमलव अस्सी लाख वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। इसे को क्या कहते हैं, यानी कि हिंद चीन का अर्थ कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं, जिनेवा समझौता कब और किन के बीच हुआ था। जनेवा जो समझौता हुआ था वो कब और किन के बीच हुआ था, तो यहाँ पर लिखना आपको जनेवा समझौता जो हुआ था उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, ठीक है। समझौता फ्रांस और वियतनाम के बीच अमेरिका हस्तक्षेप के कारण हुआ था, ठीक है, यही आपको लिखना है। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए क्या करा, हुआ हुआ आंदोलन की चर्चा करें। हुआ हुआ जो आंदोलन हो उसका बारे में चर्चा करना है। तो हुआ हुआ आंदोलन एक यानी कि बौद्धिक क्या था, बौद्धिक धार्मिक क्रांतिकारी आंदोलन था जो उन्नीस सौ उनचालीस में क्या हुआ था, शुरू हुआ था। यही आपको लिख देना है। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखना है, लघु उत्तरीय प्रश्न आपको बताना है, ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्न। तो चलिए यहाँ पर बताते हैं आपको। पहला देखिए, हिंद चीन में फ्रांसीसी प्रसार का वर्णन करें। हिंद चीन में फ्रांसीसी जो है उसका क्या करना, प्रचार वर्णन करना। तो किस तरह से करना है यहाँ पर देखिएगा, सत्रहवीं शताब्दी के शताब्दी तक बहुत से फ्रांसीसी व्यापारी पादरी हिंद चीन पहुँच गए थे। इसके, इसके बाद फ्रांस ने यानी कि को यानी कि कोचीन के शासक से संधि कर अपना शक्ति बढ़ा लिया और अंकोर और कंबोडिया को भी अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। इस तरह बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ तक फ्रांस ने धीरे धीरे संपूर्ण हिंद चीन अपना अधिकार में ले लिया, ठीक है, यही आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, रासायनिक हथियारों, हथियारों एवं एजेंट ऑरेंज का वर्णन करें, ठीक है, इसको वर्णन करना है। तो लिखना है क्या, रासायनिक हथियार नामक अग्नि बमों में यानी कि गैस गैसोलीन के मिल, मिल, मिलाकर तैयार एक मिश्रण है जो त्वचा से चिपक कर जलते रहता था। एजेंट ऑरेंज जो है क्या है, यह एक ऐसा जहर है जो पेड़ों पत्तियों को तुरंत क्या करता है, झुलसा देता है और इस पेड़ जिससे पेड़ मर जाते हैं। जंगलों में जंगलों को समाप्त करने के लिए इसका क्या किया था, प्रयोग किया गया था। यही आपको लिखना है, ठीक है। अगला देखिएगा तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, हिंद चीन यानी कि होची मी के विषय में क्या करना, संक्षिप्त लिखना, ठीक है। हो ची मिन्ह के विषय में क्या करना आपको लिखना है, तो लिखना हो ची मिन्ह उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ सत्रह को पेरिस में समाजवादियों का एक जो है गुट बनाया। समाजवाद से प्रेरित होकर 1925 में वियतनाम क्रांति दल का गठन, गठन किया। अंत में उन्होंने वियतनाम के सभी जुटों को एकजुट कर वियतनाम कम्युनिस्ट पार्टी का स्थापना किया, जो पूर्णतः अग्र विचारों से चलने वाला एक क्या था, तो पार्टी था, ठीक है। आपको यही लिखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा नंबर क्वेश्चन क्या करा देखिएगा। चौथा नंबर करा हो ची मिन्ह का मार्ग क्या है, यानी हो ची मिन्ह का जो मार्ग क्या है इसके बारे में आपको बताना है। तो किस तरह से बताना है तो समझिएगा यहाँ पर। हो ची मिन्ह मार्ग हनोई से प्रारंभ होकर दक्षिण वियतनाम तक जाने वाला मार्ग है, जो यानी कि लाओस कंबोडिया के सीमा क्षेत्र से गुजरता हुआ जाता है। अमेरिका कई बार इस मार्ग का यानी क्षतिग्रस्त कर चुका था, लेकिन वियतनाम इसे तुरंत ही क्या कर लिया था, मरम्मत कर ले, लेता था, ठीक है। इसे क्या कर लेता था वियतनाम जो था वो क्या कर लेता था, मरम्मत कर लेता, मरम्मत कर लेता था तुरंत, ठीक है। यही आपको लिखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगला क्वेश्चन है अमेरिका हिंद चीन में कैसा यानी कि घुसा चर्चा हुआ, बताइएगा। अमेरिका हिंद चीन में कैसे जो है घुसा चर्चा इसके बारे में करना है, ठीक है। कैसे घुसा इसके बारे में चर्चा करना है, अमेरिका जो है हिंद चीन में कैसे घुसा इसके बारे में क्या करना है आपको चर्चा करना है। तो यहाँ पर देखिए लिखना है, अमेरिका हिंद चीन में फ्रांस को सहायता देने के बहाने ये घुसा था और धीरे धीरे समाजवादियों के विरोध का समर्थन करने लगा। इन्हें परिस्थितियों में मई उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जनेवा समझौता के बाद दक्षिणी वियतनाम को अमेरिका का क्या कर दिया, समर्थन वाला पूंजीवादी सरकार बना दिया, ठीक है। आपको यही लिखना है। इसी तरह आप लिखते हैं तो आपको नंबर जो है ना अच्छा खासा आएगा, क्योंकि आपको जो है किताब भाषा में ना अपना लैंग्वेज में लिखना है, ठीक है। तो अपना भाषा लैंग्वेज में सारा आपको बता दिए शुरू से लेकर अंत तक, तो आप लोग इसको बना लीजिएगा। जो अगले वाले वीडियो रहेगा उसमें आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बता देंगे, जो भी पाँच क्वेश्चन है वो अगले वाले वीडियो में दीर्घ उत्तरीय सारा मिल जाएगा, ठीक है। आप लोग वीडियो को जरूर इंतजार करिएगा, डेली जो वीडियो रहा उसको आप लोग पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। तो आपको पूरा ऑब्जेक्टिव बता दिए, सब्जेक्टिव बताया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह मिलेंगे फिर नेक्स्ट वाले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही।